हाई हेलो नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप सब उम्मीद है कि आप सब स्वस्थ होंगे खुश होंगे आज इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताने वाले हैं कि अगर आप तमिल नाडू की किसी भी जमीन का रिकॉर्ड यानि पट्टा चुट्टा के बारे में जानकारी चाहते हैं तो इस जानकारी को ऑनलाइन आप कैसे चेक कर सकते हैं आप सबको ये मालूम होगा कि डिस्टल इंडिया प्रोग्राम के तहट सभी राज अपने लैंड रिकॉर्ड को अब डिस्टल कर रहे हैं इसी प्रोसेस के तहट केरल और आंद्रप्रदेश के बाद अब तमिलनाडू में भी लैंड रिकॉर्ड यानि कि पट्टा चुट्टा के डॉकुमेंट्स ओफिशिल इस सर्विस वेब साइट्स पर अविल्बल है सबसे पहले बात करते हैं कि आखिर पट्टा चुट्टा का मतलब क्या होता है तो हम आपको बता दें कि पट्टा चुट्टा संपत्ती के असली मालिक के नाम पर तमिलनाडू सरकार द्वारा जारी एक कानूनी दस्तावेश है किसी भी जिले के तैसिलदार के दफ्टर में आपको पट्टा के डॉकुमेंट्स मिल जाएंगे हाँ आप ये याद रखिएगा कि ये पट्टा सिर्फ जमीन के लिए कानूनी रूप से लागू होता है लेकिन अपार्ट्मेंट के लिए ये कानूनी दस्तावेश लागू नहीं होता है इसलिए जरूरी है कि जब कोई मालिक जमीन का एक टुकड़ा खरिता है तो मालिक को प्रदान की गई पट्टिका में नए मालिक का नाम भी शामिल होना चाहिए ये सब ही दस्तावेश निरधारित करेंगे कि सरकारी रिकॉर्ट्स के नुसार संपत्ती आखर कहां खरीदी गई थी वहीं पर अगर हम बात करें चिट्टा की तो चिट्टा में जमीन से जोड़ी कई एहम जानकारिया होती है मसलन संपत्ती का मालिकाना हक किसके नाम पर है? उस संपत्ती का साइस और एरिया कितना है? हम आपको ये भी बता दें कि साल 2015 में इन दोनों डॉकुमेंट्स को मज़ करके एक डॉकुमेंट बना दिया गया और इसे ही हम पट्टा चिट्टा कहते हैं अच्छी बात ये है कि आप पट्टा चिट्टा सर्टिफिकेट को अब ऑनलाइन भी देख सकते हैं लेकिन आपके जहन में सवाल आ रहा हुआ कि आखिर पट्टा की जरूत है क्या? तो दरसल पट्टा तमिलनाडू सरकार द्वारा बनाया गया एक कानूनी दस्तावेज है और इससे ये साबित होता है कि उस संपत्ती का असली मालिक कौन है? इसलिए किसी भी संपत्ती को बेशने के लिए ये डॉकुमेंट का होना बेहत जरूरी है पट्टा जमीन के टुकडे का रवेन्यू रिकॉर्ड है जो सरकार द्वारा जारी के जाता है इसे रिकॉर्ड ओफ राइट्स यानि कि रो आर के तौर पर भी जानते हैं इस डॉकुमेंट में पट्टे का नंबर, ओजिले का नाम, तालुक, गाओं का नाम, साथी साथ मालिक का नाम, सर्वे नंबर और सब डिवीजन, वेट लैंड, ड्राइ लैंड और लैंड एरिया की डिटेल्स और इसके साथ टाक्स की डिटेल्स भी शामिल होती है इस लैंड रवेन्यू डॉकुमेंट में प्रॉपर्टी के एरिया, उसका साइस और ओनर्शिप से जोड़ी तमाम जानकारियों का पूरी तरह से विवरन के आता है समपती से जोड़े इस जानकारी को रखने और ड्राइ और वेट लैंड के बारे में विवरन देने के जिम्मेदारी ग्राम प्रशासन अधिकारी की होती है हम आपको बता दें कि तमिलनाडू में 32 में से 27 जिलों के लिए लैंड रिकॉर्ड्स अविलबल है अब देखें टेक्निलोजी का जमाना है तो आप पटा चुटा को मॉबाइल आप के जरीए भी एक्सेस कर सकते हैं इसके लिए आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना अगर एंड्रोइड अप्लिकेशन है तो वहाँ पर अम्मा को Google Play Store से डाउनलोड करना होगा और डाउनलोड करने के बार ए रजिस्टर पर क्लिक कीजिए इस कॉलम में आपको अपने जिले का नाम और बाकी डिटेल्स जो ऐसे की टाइप आप लैंड क्या है पर हक्टेर रेट क्या है या इरिगेशन मेकैनिजम और दूसरी जानकारियों के बारे में लिखना होगा पट्टा नंबर या सब्डिवीजन नंबर एंटर करके भी पट्टा धार के बारे में ज़रूरी जानकारिया मिल सकती है फॉर्म के आखिर में गेट डिटेल्स के आप्शन पर क्लिक करके आप सारी जानकारियों को हासल कर सकते हैं अब एक सवाल यहां पर आता है कि क्या इसी पट्टा चुट्टा ऑनलाइन भी मिल जाएगा तो इसका भी जवाब है हाँ आप तमिलनाडू पट्टा चुट्टा वेबसाइट पर जाकर पट्टा चुट्टा के लिए आविदन कर सकते हैं और यह सबसे अच्छी बात है कि पूरी तरह से मुफ्त है अगर आपको मियूटेट पट्टा चाहिए या फिर आप प्रापर्टी की ओनर्शिप को ट्रांस्टर कर रहे हैं तो आपको सौ रुपए का केवल मामुली भुख्तान करना होगा पट्टा चुट्टा के ओनलाइन आविदन के लिए कुछ जरूरी डॉकुमेंट्स होंगे जैसे कि ओरिजिनल सेल डीट और उसकी एक फोटो कॉपी जो आपने तहसिलदार के ओफिस में जमा की है इस संपत्ती के कबजे का कोई सबूत हम आपको बता दें कि पट्टा चुट्टा के ओनलाइन आविदन का पूरा प्रॉसेस सबसे पहले तमिल नाडू रजस सेवाओं की आधिकारिक वेबसाइट पर जाएं होमपेश पर दिये गए व्यू पट्टा एन एफमबी सिट्टा टी एसल आर एक्स्ट्राक्ट ऑप्शिन पर क्लिक करना है और जिले और उस शित्र को सेलेट करें जहां की प्रॉपर्टी है और उसके बाद आप उसे सम्मिट करते आपके द्वारा सारी जानकारी जम्मा करने के बाद आपको टाउन सर्वे लैंड रोजिस्ट्रार की तरफ से एक उनलाइन पट्टा चुट्टा सर्टिफिकेट मिलेगा जुसमें आपकी प्रॉपर्टी के बारे में पूरा ब्योरा दिया जाएगा मसलन के लोकालिटी, टाइप ओप लैंड, सर्वे नंबर्स की डिटेल तेकिन इन सब के बाद एक सवाल और आता है कि क्या तमिलनाडू पट्टा चुट्टा का स्टेटस ओनलाइन पता कर सकते हैं तो इसका भी जवाब है हाँ, आपको अपनी application ID का इस्तेवाल करके इस से online भी track कर सकते हैं वैसे स sf इतना ही नहीं, तमिलनाडू पट्टा चुट्टा को verify भी कर सकते हैं पट्टा चुट्टा की online verification के लिए login करने के बाद verify पट्टा की option को चुनिए और इसके बाद reference number को भर कर आप submit कर दीजिए कुछ लोग ये भी जानना चाहते होंगे क्या पट्टा चुट्टा को transfer किया जा सकता है तो हमने शुरुवात में भी कहा था कि जी हाँ बिलकुल 100 रुपय की मामुली कहीमत पर पट्टा चुट्टा को आप transfer कर सकते हैं इसके लिए आपको तहसिलदार के दफ्तर में जाना होगा अपनी application देनी होगी और पट्टा चुट्टा के transfer के लिए आवेदन देते वक्त आप सील डीट के original documents, tax की रसीद, बिजली बिल, incumbent certificate की photocopy ले जाना बिलकुल मत भूलेगा लेकिन हाँ, ये याद रखेगा कि अगर आपको पट्टा पर अपना नाम बदलना है, तो इसके लिए आपको गाओं के ग्राम प्रशासन अधिकारी के दफ्तर जाना पड़ेगा अब एक एहम सवाल ये आता है कि क्या flat खरीटते और बेचते वक्त पट्टा चुट्टा के जरुवत होती है, तो जैसा कि हमने आपको बताया कि पट्टा चुट्टा एक कानूनी दस्तावेज है, जो भूमी से संबंधत लेंदेन में आवशक है, housing project का निर्माल करते हुए builders को इसकी आवशक्ता होती है, हाला कि individual buyers को पट्टा चुट्टा डॉकॉमेंट उपलब्ध नहीं कराये जाते हैं। जाते जाते हम आपको सचेत कर दे कि आप नकली पट्टा चुट्टा से सावधान रहिएगा। अगर आपसे कोई भी नकली पट्टा चुट्टा देने वालों कोई चंगुल नफसा है, तो specific relief act 1963 के section 34 के अंतरगत declarity petition file कर सकते हैं। तो जाते आते सिर्फ इतना कहेंगे कि सा भी जरूरी जानकार्या मिल गए होगी। आज के लिए इतना ही इजाज़त दीजिये, नमस्कार.